नमस्कार दोस्तों आपका मेरे यूट्यूब चैनल गरे लूनुस्खे में स्वागत है दोस्तों गणपती विसर्जन पर इस चीज़ का परसाद बाटने से एक ही रात में बनोगे कुरोडपती दोस्तों गणपती पूजन आरती बेहच्यमतकारी है और भगत की तमाम इच्छा कामना की पूर्ती होती है और गणपती आरती वंदना का जितना महत्व है उतना महत्व गणपती विसर्जन का भी है गणेश जी को दस दिन घर में विराजमान करने के बाद उनका पानी में विसर्जन किया जाता है ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि वेदव्यास के द्वारा बोले गए श्रीमद भगवत के शलोक लिखते समय गणपती जी को ताप चड़ने पर उनको अराम देने के लिए पानी में बिठाया गया था तब ही से उनका विसर्जन पानी में किया जाता है लेकिन विसर्जन के दिन जो भगत पूजा अर्चना में इस चीज के परशाद को बाढ़ता है उसको धन दौलत के से गणपती जी महराज बर देते हैं और भगत की तमाम मनोकामना पूर्ण होती है अगर आप भी गणपती महराज का अशिरवाद पाना चाहते हैं करोड़ पती बनना चाहते हैं तो वीडियो को हम तक जरूर देखें तब ही आप यह उपाई असानी से कर पाएगे और अगर आप वीडियो को वीडियो आपको यूसफुल लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर ले अगर आप चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर भी क्लिक कर दें और घंटे की निशान को प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी नई वीडियो सबसे पहले मिल सके और आप उसे देख पाएगे दोस्तो अगर भगवान गनेश जी का विसर्जन पूरे विदी विदान से करते हैं तो भगवान गनेश जी आपको पूरण सो भागे की प्राप्ति करवाते हैं पंचांके अनुसार गनेश विसर्जन का शुब समय 8 सितंबर रात 9 बजे से शुरू होकर 9 सितंबर शाम 6 बहे तक का शुब मूरत रहने वाला है जो आपको धन्दाने से भर देगा और इस दिन बगवान गनेश जी का उत्सा के साथ विसर्जन होगा गनेश विसर्जन का शुब मूरत 9 सितंबर को सुबए 6 बज़कर 30 मिनट से लेकर 10 बज़कर 44 मिनट तक रहेगा उसके बाद दोपैर का मूरत 12 बज़कर 18 मिनट से लेकर 1 बज़कर 52 मिनट तक रहेगा और उसके बाद संद्या मूरत 5 बज़े से लेकर 6 बज़कर 31 मिनट तक यह समय बहुत ही शुब रहने वाला है और अब आप इस गुपत उपाय को भी जान लें जो आपको एक रात में करोड़ पती बना देगा इसके लिए आप गणपती जी के प्रिये मौदक लड़ू ले ले और उसके पास उसके साथ साथ मिश्री का परसाद ले ले और कुछ गुलाब के फूल के पतिया वो भी आप ले ले अब आप इन्हें एक दिन पहले बगवान गणपती जी के सामने रख दें और गणपती विसरजन के बाद परसाद के रूप में बगतों को अपनी मानों कामना कहने के साथ साथ यह परसाद मोदक लड़ू और मिश्री और गुलाब की पतियों को भगतों को परसाद के रूप में दे दे इस प्रकार एकी रात में चमतकार होगा आपकी आप करोड़ पती बनेंगे आपकी करोड़ पती बनने की कामना पूरण होगी 100% आपकी कामना यह पूरण होकर रहेगी और आप करोड़ पती बन जाएंगे तो दोस्तों यह था आज का उपाई कल फिर मैं कुछ नहीं नुस्खे कुछ नहीं उपाई लेकराऊंगा तब तक के लिए मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना भूलें थैंक यू